गुड मॉर्निंग बच्चों, आज मैं लेक्चर थ्री में आप लोगों को वर्ण के बारे में आगे जानकारी देने जा रही हूँ। बच्चों, वर्ण को थोड़ा सा पीछे से हम ले लेते हैं कि वर्ण किसे कहते हैं। वह हमने आप लोगों को बताया था कि वर्ण क्या होता है। वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है। वर्ण के दो भेद होते हैं। अब यहाँ देखो, व्यंजन वर्ण के अन्य जो होते हैं वह क्या होते हैं? संयुक्त व्यंजन होते हैं। दो भिन्न व्यंजनों के परस्पर संयोग को संयुक्त व्यंजन कहते हैं। हिंदी वर्णमाला में प्रमुख चार संयुक्त व्यंजन हैं: अक्ष, त्र, ज्ञ, स्र। अक्षर जो होता है वह क, मूर्धन्य स और अ के संयोग से बनता है। त्र जो होता है त, र और अ के संयोग से बनता है। ज्ञ जो होता है वह ज, य और अ के संयोग से बनता है। स्र जो होता है वह तालव्य स, र और अ के संयोग से बनता है। अक्षर से बनने वाला शब्द जो है क्षत्रिय, क्षमा। त्र से बनने वाला शब्द जो है त्रिशूल, स्त्री। ज्ञ से बनने वाला शब्द जो है ज्ञानी, यज्ञ। स्र से बनने वाला जो शब्द है वह है श्रमिक और श्रम। बच्चों, कुछ अन्य और संयुक्त व्यंजन इस प्रकार होते हैं। जब एक ही व्यंजन दो बार एक स्वर के साथ प्रयुक्त होते हैं तो द्वित्व व्यंजन कहलाते हैं। जैसे यहाँ हम देख रहे, देख रहे हैं कि ल और ल का संयोग है और इससे शब्द जो बना है झिल्ली, बिल्ली। च और च का संयोग है, शब्द बन जो बना है सच्चा बच्चा। यानी एक ही शब्द के दो वर्णों के संयोग से जो शब्द बनता है वह क्या कहलाता है? वह द्वित्व व्यंजन कहलाता है। म और म का यहाँ संयोग है और शब्द बना है मरम्मत, हिम्मत। क और क का संयोग है और शब्द बना है धक्का, ढक्कन। ब और ब का संयोग है, शब्द है डिब्बा, धब्बा। त और त का संयोग है और शब्द बना है पत्ता इत्यादि। अनुस्वार जो होता है बच्चों, जिन वर्णों के उच्चारण में हवा केवल नाक से निकलती है और उच्चारण थोड़ा जोर से होता है, उनके ऊपर अनुस्वार का चिन्ह लगाया जाता है, जैसे कंठ, कंत, पंत आदि। अनुनासिक जो होता है, जो स्वर मुख और नाक से बोले जाते हैं वे अनुनासिक कहलाते हैं। ये चंद्रबिंदु के रूप में वर्ण पर लगाए जाते हैं, जैसे कांपना, हाँफना, भापना इत्यादि। और विसर्ग जो होता है, यह दो बिंदु और चिन्ह वाला जो शब्द होता है, इसका उच्चारण करते वक्त ह की ध्वनि निकलती है। तत्सम शब्दों में ही इनका प्रयोग किया जाता है, जैसे अतः, प्रातः, छह, वस्तुतः आदि। बच्चों, इसके अलावे हम आप लोगों को वर्ण में और यह जानकारी दे रहे हैं और जानकारी हम दे रहे हैं कि वर्ण में जो होता है आगत ध्वनियां, यह क्या होता है, विदेशी भाषाओं के शब्द जब हिंदी में प्रयुक्त किए जाते हैं तो उनके लिए कुछ ध्वनियां विकसित की गई हैं, जैसे आ। अब इस पर हम देखते हैं कि आधा चांद तो है परंतु बिंदु नहीं है, ये नुक्ता वाला ज, यहाँ नुक्ता वाला फ।
अंग्रेज़ी के शब्दों के लिए आ ध्वनि है, जिसके लिए ये चिन्ह निश्चित किया गया है, जैसे ball, hockey, doctor, copy, frock, college, mall इत्यादि। उर्दू, अरबी, फारसी शब्दों के लिए ज और फ वर्णों के नीचे बिंदु लगाए जाते हैं, जिसे नुक्ता कहते हैं, जैसे कागज़, फन, सजा, फ़सल, तकलीफ़, मेज, खाना, फन। अब संयुक्त के वर्ण के व्यंजन के बारे में हमने आप लोगों को जानकारी दे ही दी है। और बच्चों, अब हम देखते हैं कि वर्ण में अल्प, ये जो होता है वर्ण में श्वास के आधार पर व्यंजन वर्णों का भेद जो होता है, वह कैसे होता है, इसको हम लोग देखते हैं। यह दो प्रकार के होते हैं, अल्प प्राण और महाप्राण। अल्प प्राण क्या होता है? जिन व्यंजन ध्वनियों के उच्चारण में श्वास वायु कम मात्रा में कमज़ोर तथा कम वेग से बाहर निकलती है, उन्हें अल्प प्राण कहते हैं। वर्गों के पहले, तीसरे एवं पंचम वर्ण तथा य ल इसके अंतर्गत आते हैं। महाप्राण क्या होता है? जिन व्यंजन वर्णों के उच्चारण में श्वास वायु अधिक मात्रा में अधिक वेग से बाहर निकलती है, उन्हें महाप्राण व्यंजन कहते हैं। वर्गों के दूसरे तथा चौथे वर्ण तथा उष्ण व्यंजन इसके अंतर्गत आते हैं, जैसे ख, घ, छ, झ, ठ, ढ ढ, थ, ध, फ, भ, तालव्य स, मूर्धन्य स, दंत स, ह इत्यादि। अब स्वर तंत्रियों में होने वाले कंपन के आधार पर भी व्यंजन वर्णों को भेद, व्यंजन वर्णों को विभाजित किया गया, सघोष वर्ण और अघोष वर्ण। जिन वर्णों के उच्चारण में स्वर तंत्रियों में कंपन पैदा होती है, उन्हें सघोष वर्ण कहते हैं, जैसे सभी स्वर वर्ण ग, घ, व, ज, झ, य, ड, ढ, न, द, ध, न, ब, भ, म, ढ, ज, य, र, ल, व, ह। और अघोष वर्ण क्या होता है? जिन वर्णों के उच्चारण में स्वर तंत्रियों में गुंज उत्पन्न नहीं होती, उन्हें अघोष वर्ण कहते हैं, जैसे क, ख, च, छ, ट, ठ, त, थ, प, फ, तालव्य स, मूर्धन्य स, दंत स। ये इत्यादि जो होता है, यह सब अघोष वर्ण होता है। बच्चों, इसके अलावे वर्ण में हम लोग जो जानेंगे, वह र का जो होता है, र जो होता है, र को कितने प्रकार से उसको ये किया गया है, दर्शाया जाता है और र का उच्चारण, र विशेष वर्ण होता है वर्ण में। और उसको किस किस तरह से लिखा जाता है, उसे हम देखते हैं कि र से पूर्व यदि कोई स्वर रहित व्यंजन हो तो र उसके नीचे लगता है। इससे अनेक रूप बनते हैं। पाई वाले व्यंजनों के साथ र पाई के तिर्यक रेखा की तरह लगता है, जैसे प्रकार, ग्राम, इत्य प्रकाश, प्रेम इत्यादि। गोलाई वाले व्यंजनों के साथ र चोंच के रूप में लगता है, जैसे ट्राम, ड्रम, ट्रक इत्यादि। स के साथ र का संयोग स्र होता है, इसे विद्यार्थी, इसे गलती से स्त्र मा, स्त्र मान बैठते हैं, जैसे स्रोत, न कि स्रोत। द और ह के संयुक्त व्यंजन भी विशिष्ट बनते हैं, इन दोनों के तिर्यक रेखा है, अतः इनसे बनने वाले संयुक्त व्यंजन भी विशेष होते हैं। र और री की मात्रा में बच्चों अंतर क्या होती है? दो शब्द देखिए, ग्रह और गृह। ग्रह में ग जो र है और गृह में ग जो री।